Windows को इंस्टॉल करते समय MBR से GPT में या GPT से MBR में कैसे convert करते हैं, इस वीडियो में हम लोग यही दिखाने वाले हैं। आप अगर अपना कंप्यूटर में Windows 7, 8 या 10 किसी भी Windows को इंस्टॉल करने जाते हैं तो आपके सामने अगर ये एरर आता है तो आप क्या करोगे। हम लोग इस वीडियो में दो तरीके की बात करने वाले हैं। अगर पहला मेथड जो है उसको यूज़ करके अपना प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता या आप उस मेथड से काम करना नहीं चाहते हैं तो आप दूसरा मेथड को फॉलो करिए। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक ज़रूरी सूचना, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल वाला आइकन आएगा उसको ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही टेक्नोलॉजी के रिलेटेड वीडियोज़ और ट्यूटोरियल रिलेटेड वीडियोज़ मैं अपने चैनल में लाता रहा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
देखिए दोस्तों, यहाँ पे installation पेज में मैं जैसे आ गया हूँ, यहाँ पे एक एरर शो कर रहा है। किसी भी पार्टीशन में मैं इंस्टॉल करने जाऊँगा एक एरर शो कर रहा है। अगर एरर का डिटेल्स में जाएंगे तो यहाँ पे क्या सेलेक्ट कर दिखा रहा है, Windows can not be installed to this disk, the selected disk has an MBR partition table on EFI system, Windows can only be installed to GPT disk. मतलब क्या है, ये जो आपका सिस्टम है ये MBR में है, आपका Windows पहले का Windows डाला हुआ था MBR में, तो अभी इसको GPT में अगर convert करोगे तो ही आपका जो प्रोसेस है वो आगे बढ़ पाएगा। ये पहला वाला जो मेथड है दोस्तों, पहला वाला मेथड में क्या है, इस मेथड को अगर आप करने जाओगे तो आपका कंप्यूटर का जितना भी डेटा है, जितना भी पार्टीशन है, पूरा का पूरा डिलीट हो जाएगा। तो ये करने से पहले एक बार सोच लीजिएगा, अगर आप डिलीट करना नहीं चाहते हैं, ये सिर्फ जानने के लिए आप देख रहे हैं वीडियो, तो इस पार्ट को देख लीजिए, उसके बाद दूसरा जो मेथड मैं बताने वाला हूँ आगे उसको परफॉर्म करिए। इस जगह अपना अगर डेस्कटॉप है तो shift plus F ten press करिएगा, अगर लैपटॉप है तो shift F N plus F ten press करना है। देख सकते हैं यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट खुल गया है, तो यहाँ पे आपको कुछ कमांड टाइप करना है। सबसे पहले आप लिख दीजिए Diskpart, यहाँ पे Diskpart लिख दिया है। इसके बाद लिखिए listdisk. यहाँ पे मेरा जो डिस्क है दिखा दिया है listdisk. ये डिस्क ज़ीरो जो है मेरा फिफ्टी जी बी का है, मैं आपको दिखाने के लिए फिफ्टी जी बी का किया वो। तो अभी आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, लिखना है। देखिए यहाँ पे मैंने लिख रहा हूँ Select Disk ज़ीरो। तो यहाँ पे जैसे कि मेरा जो है ऑनलाइन दिखा रहा है फिफ्टी जी बी का डिस्क ज़ीरो, और ये जो है मेरा पेन ड्राइव दिखा रहा है, इसको फॉर्मेट नहीं करना है, डिस्क ज़ीरो को फॉर्मेट करना है फिफ्टी जी बी। तो Select Disk ज़ीरो मैंने सेलेक्ट कर दिया, ये now selected. इसके बाद आपको लिखना है क्लीन। ध्यान रहे ये अगर आप Enter मार दोगे तो अपना हार्ड ड्राइव में जो भी डेटा है वो पूरा का पूरा फॉर्मेट तो होगा ही होगा, जितना भी पार्टीशन है वो भी Clear हो जाएगा। अभी इसको Clear कर देते हैं, Enter प्रेस कर दिए, क्लीन हो गया। अभी आपको यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे लिखना है Convert GPT, Enter कर दीजिए। यहाँ पे दिखा रहा है disk part successfully converted, selected to disk part GPT format, ये हो गया है। तो अभी हम लोग इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद ये अभी तक गया नहीं है, इसको रिफ्रेश करेंगे। देखिए रिफ्रेश करने के बाद ये अनएलोकेटेड स्पेस में दिखा रहा है। यहाँ पे आप न्यू पे क्लिक करिए, अपना जो हार्ड ड्राइव जैसे आप करना चाहते हैं, मैं एक ही पार्टीशन रखना चाहता हूँ तो इसको अप्लाई कर दूंगा, ओके कर दूंगा। तो ऑटोमेटिक जो है ये जो हार्ड ड्राइव है ये GPT में convert हो जाएगा। देखिए ये GPT में हो गया है। अभी ये जो नीचे वाला जो ड्राइव है इसको अगर हम सिलेक्ट करेंगे तो ये इंस्टॉल में चला जाएगा, इंस्टॉल हो रहा है।
इस जगह पे दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर ये जो पहला मेथड मैंने दिखाया है ये मेथड आपका काम नहीं आता या इस मेथड को आप फॉलो नहीं करना चाहते, आप ये दूसरा वाला मेथड फॉलो करिए।
अपना कंप्यूटर का जो डेटा लॉस नहीं करना चाहते तो ये मेथड आपके लिए है। तो आप सबसे पहले ये रूफस डॉट आई इस वेबसाइट में आ जाइए, उसके बाद नीचे आ जाइए और यहाँ पे जो रूफस का जो लेटेस्ट वर्जन है उसको डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद उसको रूफस को ओपन कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए अपना वही I S O file जिसको आपने बूट किया था पेन ड्राइव में। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है MBR, क्योंकि आपका वहाँ पे दिखाया था आपका जो पार्टीशन है MBR में है। अगर आपका रिवर्स में दिखाता है कि आपका पार्टीशन GPT है, इंस्टॉल नहीं कर सकते, तो आपको यहाँ पे GPT सिलेक्ट करना है। उस जगह पे आपको जो एरर दिखाएगा, अगर दिखाता है आपका जो पार्टीशन है वो MBR में है तो आपको यहाँ पे MBR करना है। वहाँ पे अगर दिखाता है कि आपका GPT में है तो आपको यहाँ पे GPT सिलेक्ट करना है। यहाँ, यहाँ पे दिखाता है बायोस CFI, तो यहाँ पे आप ऑल्ट ई प्रेस करिए तो यहाँ पे डुअल बायोस और EFI mode दिखाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे स्टार्ट कर दोगे, आपका पेन ड्राइव जो है रेडी हो जाएगा। यहाँ पे जैसे मैं इंस्टॉल करने जाऊँगा ये इंस्टॉल हो जाएगा। ऐसे करके आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा।
आपको थोड़ा सा भी मदद मिला है, थोड़ा सा भी नॉलेज मिला है या थोड़ा सा भी हेल्प मिला है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल वाला आइकन आएगा उसको ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही टेक्नोलॉजिकल वीडियोस और ट्यूटोरियल रिलेटेड वीडियोस मैं अपने चैनल अपलोड करता रहता हूँ, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।